वेलकम बैक दोस्तों कई लोगों का सवाल है कि उनके लेपटॉप में यूटूब नहीं चल रहा है प्रोपर तरीके से और यूटूब में कुछ प्रॉब्लम्स हारी जैसे कि मतलब जब यूटूब ओपन करते हैं तो नेटवर्क भी रहता है लेकिन यूटूब चलता नहीं कई लोगों को जो है यूटूब एप की दिक्कत है मतलब वह अप्लिकेशन में ही दिक्कत है कई लोगों का सर्च बार काम नहीं कर रहा है काफी सरे कमेंट आ रहे थे कि यूटूब काम नहीं कर रहा है तो लेपटॉप में यूटूब नहीं चल रहा है तो उसके लिए क्य लिए किया जाए तो मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसका इस्तमाल करके आप किसी भी एप का जो एप की जो capability है उसको चेट कर सकते हैं उसको टेस्ट कर सकते हैं कि वह जो एप है वह आपके computer में चलेगा की नहीं वह आपके windows में चलेगा की नहीं, जैसे कि window 10 से उस में चलेगा की नहीं, या फिर window 11 से उसमें चलेगा की नहीं, या फिर अपका अपक्ड़ में यंदे लया अब करेंगे आप एक फिर तरीकाँ के से लुछ आखे तरीके से तक तरीके सारी었र कालता है। तो भी ना time waste पूर करते ह कि यह जो YouTube app है वो इसकी जो capability है वो अच्छी है कि नहीं है हमारे system में चलेगा नहीं हमारे PC में चलेगा कि नहीं तो इस पर right click किजिए and यहाँ पर आपको मिलेगा properties ओके तो properties पर click किजिए and यहाँ पर एक dialogue box open हो जाएगा इस dialogue box में देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पर एक एक आपको option में लेगा यह 6 option आपको मिल रहे हैं यहाँ पर इसमें मिलेगा आपको compatibility ओके compatible है कि नहीं आपके device के लिए मतलब यह है इसका तो इस पर click किजिए और यहाँ पर एक आपको तो टूल मिलेगा run capability troubleshooter मतलब आपके अगर यह एप है ना वह आपके laptop में नहीं चल रहा है अगर यह YouTube आपके laptop में नहीं चल रहा है आपके computer में नहीं चल रहा है तो यह उसको उसके लाइक बना देगा ठीक है अगर इसको चेक करेंगे तो पता चल जाएगा कि यह एप चले कर नहीं चलेगा फिलहाल जो है काफी सरी थोड़कों जो दिक्कते होती है इस तरीके से solve हो जाती है तो चेक करने में क्या पूराई है इस पर run compatibility troubleshooter पर click कीजिए यह यहाँ पर जो issue है इसको चेक करेगा और find करेंगा अब यहाँ पोल रहा है कि select troubleshooting option दो option दिखाई दे रहा है troubleshoot program and try recommended setting तो basically क्या है कि setting ही इधर उदर हो जाती है तो हम यहाँ पर पहला जो option है उस पर click करेंगे try recommended setting वाले option पर तो हम इस पर click करेंगे यह आप नीचे दिखा दिखाई रहा है कि select the option to test run program using recommended compatibility setting okay इस पर click करेंगे test compatibility setting for the program setting apply to chrome proxy windows compatibility model model window add okay you need to test program to make sure this new setting fix the program before you can click next to continue बोल रहा है कि पहले आप जो है इसको check किजिए कि चल रहा है तो test program आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह option आ रहा है उस तो आपको अपन करते हैं तो देखे क्या होता है तो यहाँ पर YouTube आपन हो गया है और चल भी रहा है अच्छा तरीके से चली मैं यहाँ पर यह जिंश नूज इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखेंट चल रहा है चल रहा है चल रहा है कोई दिकत नहीं है यह अपर अच्छे तरीके से देख सकते हैं और कंतर्गी चल रहा है तो मित करता हूँ कि आप लोग का जो प्रॉलम है यूटूब एप के कॉर्डिंग जो काम नहीं कर रहा था सॉल्व हो चुका होगा और आप इस तरीके से किसी भी एप की जो कमप्रिटिबिल्टी है उसको चेक कर सकते हैं और इसको करके देख सकते हैं कि काम कर रहा है तो अचेवाद से क्रूँ कर रहे हैं तो इसको थोड़ाई यापर रेस्टर कर कर तक्र एक कर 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 देखिए solve हो जागा तो अच्छी बात वरना उस एप को हटा दीजिए वो एप आपके सिस्टम के लिए नहीं बना है और उससे मतल इसू भी create होता है ओके फिलहाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी next वीडियो में इसी टैप की वीडियो के लिए आप राम जी टेकनिकल चैनल को स सब्सक्राइब कर लिए और उडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा